हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में भारत सरकार के द्वारा लिए गए एक बहुत ही बड़े डिसीजन के बारे में जानकारी लेने वाले हैं। जैसा कि आप सभी लोगों को पता होगा कि भारत सरकार जो है भारतीयों के लिए लगातार बातचीत कर रही थी दुनिया के दूसरे देशों से कि जो भारतीय भी इस समय दूसरे देशों में स्टडी करने के लिए जाना चाहते हैं या फिर काम के सिलसिले से ट्रैवल करके जाना चाहते हैं, उन सभी लोगों के लिए वीज़ा और फ़्लाइटों के जो नियम हैं उसको भारतीयों के लिए बदला जाए ताकि भारतीय भी उन सभी देशों में ट्रैवल करके जा सकें। लेकिन अभी भी दुनिया के कई सारे देश ऐसे थे जिन्होंने भारत में कोरोना वायरस के कम होने के बावजूद भी अपने अंतर्राष्ट्रीय बॉर्डर को भारतीयों के लिए नहीं खोला था, जिसको देखते हुए अब यहाँ पर भारत सरकार ने भी इन देशों के ऊपर एक्शन लेना शुरू कर दिया है। अभी तक भारत सरकार केवल बातचीत कर रही थी, लेकिन अब यहाँ पर भारत सरकार की तरफ से भी एक बड़ा डिसीजन ले लिया गया है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर आप इकोनॉमिक्स टाइम्स की ये रिपोर्ट देख सकते हैं, जहाँ पर यह बताया जा रहा है कि भारत सरकार ने जो है यूके और कनाडा इन दो देशों के लोगों के लिए E-Visa की फैसिलिटी को बंद कर दिया है। यानी कि अब कोई भी यूके का नागरिक या फिर कनाडा का नागरिक E-Visa के माध्यम से भारत में ट्रैवल करके आना चाहता है तो अब वो ट्रैवल करके नहीं आ सकता है। इसके अलावा आपको ये भी बता दें कि भारत ने टूरिस्ट वीज़ा को पहले से ही बंद किया हुआ है, यानी कि इस समय अब कनाडा और यूके इन दो देशों के लोग अब भारत में एंट्री नहीं कर पाएंगे। ये बात फ्रेंड्स यहाँ पर भारत सरकार ने साफ-साफ इन दो देशों को बता दिया है। चाइना को पहले से ही इस लिस्ट में शामिल रखा गया था। चाइना के लोग भी इस समय E-Visa की फैसिलिटी लेकर भारत में नहीं आ सकते हैं। और अब यहाँ पर ये तीन देश शामिल हो चुके हैं, पहला चाइना, दूसरा यूके और कनाडा। इन तीन देशों के लिए भारत सरकार ने E-Visa की फैसिलिटी बंद कर दी है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जब भारत सरकार के बातचीत करने के बावजूद भी इन देशों ने भारतीयों के लिए अपनी फ़्लाइटों को नहीं खोला है, अपने इंटरनेशनल बॉर्डर को नहीं खोला है, तो अब यहाँ पर भारत सरकार ने भी उन देशों से आने वाले लोगों के लिए रिस्ट्रिक्शन लगाना शुरू कर दिया है। फ्रेंड्स, आपको क्या लगता है भारत सरकार के इस नए डिसीजन के बारे में? अपने विचार नीचे कमेंट्स करके बता सकते हैं। यदि आपको वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक करें।